थैंक यू पहले कि आपने हम सब को यहां बुलाया इसके बीचे ज़र नॉर्मल था था ये क्योंकि एक डेड़ साल पहले मेरे एक्सिजेंट हो गया था तो काफी टफ टाइम चल रहा था वो मेरे को याद एक बहुत जादा क्योंकि आपको कॉल आया था सर मेरे ममी को तो भूत जादा दिमाग में बहुत सारी चीज़े चल रही थी बड़ जब आपको कॉल आया ममी ने मेरे को बताया कि सर פה धोड़ा मेंटली रिलाक्स होगा काफ के पी उसके बाद फिर in करी के टाइम पर आसपास सुनने लिए मिलता है त Chemie कि cricket कभी खेलेगा या नहीं खेलेगा है तो मेर को स्पेशली विकेड कीपिंग के मेरे को बोलते थे कि यार पैट्समें तो फिर भी कर लेगा बैटिंग कर लेगा और विकेट कीपिंग करेगा या नहीं करेगा तो पिछले डेड़ दो साल ते सार यही सोच रहा था कि यार वापस फील्ड में आके जो कर रहा था उससे बेटर करने की ट्राय करनी है और इसी अपने आपको प्रूफ करना है नहीं वाबर डेडिगेट करके किया नहीं वापस इंटरनाशनल क्रिकेट खेलना और इंडिया को चिताने को देखना है बहुत कुछ आगने आगने आवले दे सकते हैं विक्टरी तर दे दिये हैं लेकिन आप उनको बहुत इंस्पार कर सकत हर छोटी-छोटी चीज में आप देश के लोगों को गाइड कर सकते हैं अपने आप में आपके पास एक आथरिटी है ना चाहालत क्यों सिरियस है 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 मैंने सही पकड़ाएं ना हर्याना का कोई भी वेक्ति हो वो हर हालत में खुश लेता है वो हर चीज बे उसी डूटता है रहित मैं इस पल के पीछे आपका मन को जानना चाहता है जमीन कोई भी हो मिट्टी कहीं भी हो लेकिन क्रिकेट का जिंदगी ही पीछी पे होती है और आपने क्रिकेट की जिंदगी है उसको चुमा कि यह हिंदुस्तानी ही कर सकता है जहां पर हमें वो विक्ट्री मिली उसका मुझे बस एक पल जो था वो हमेशा याद रखना था और वो चकना था बस क्योंकि उस पिछ पर हम खेलके उस पिछ पर जीते क्योंकि हमने सब लोगों ने उस चीज का इतना वेट किया इतना मेहनत किया बहुत बार हमारे पास बिल्कुल पास में आया था वोल्ल कप बढ़ हम आगे नहीं जा सके लेकिन इस बार सब लोगों के वज़े से हम उस चीज को असिल कर सके तो वो पिछ मेरे लिए बहुत मतलब यह था कि उस पिछ पर हम ने वो का जो भी हमने किया उस पिछ पर तो इसलिए वो बस उस मोमेंट पे वो हो गया मेरे से हम लोगों ने पूरे टीम ने इस चीज के लिए इतना मेहनत किया था और वो मेहनत हमारी रंग लाई उस दिन हर देश में से मार्क किया होगा लेकिन रोईत मैंने दो एक्स्ट्रीम चीजे देखी इसमें मुझे इमोसंस ना जा रहा रहा था और जब तुम टॉफिल लेने जा रहे थे जो नृत्य होता है सर उसके पीछे ये था कि जिसे हम सब के लिए इतना बड़ा मुमेंट था वो और हम सब लोग इस चीज का इतने साल से इंतजार कर रहे थे तो मुझे लड़कों ने बोला कि आप सिव ऐसे ही मत जाना चलकर कुछ अलग करना तो ये चहल का एडिया था क्या चहल और कुल्दीब चहल और कुल्दीब अच्छा पना रंग भी खेड़ा पहले तो बहुत-बहुत शुक्री आपका कि आपने हम जब को यहां बुलाया और ये दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहन में रहेगा क्योंकि ये पूरे टूर्णामिंट में मैं वो कॉंट्रिबूशन नहीं कर पाया जो मैं करना चाहता था और एक समय पे मैंने रहुल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब situation आएगी तो मुझे भरोसा है कि तुम perform करोगे तो ये conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले ही रोईत को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकीगी जैसी मैं करना चाहता हूँ तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मिले तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार ये क्या game है ये मतलब एक दिन ऐसे लगता है एक run नी बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे फील हुआ कि और इस्पेशली जब हमारी विक्टे गिर गई कि वो situation मुझे अपने आपको surrender करना है टीम के लिए क्या ज़रूरी है इस समय पे सिर्फ वो ही मेरे focus में था और मुझे ऐसा फील हुआ कि वो मुझे जो zone में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डाला गया वो explain करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा फील हुआ कि बिल्कुल मैं उस moment में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है तो यह होना ही था मेरे साथ टीम के साथ अगर आप मैच भी देखें जिस तरीके से मैच जीते एंड में जो situation थी हम लोगों ने एक एक बॉल को जिया एंड में जहां से मैच पलटा एक बॉल करके वो एनरजी फिर बनी तो मुझे खुशी इस बात की कि मैं इतने बड़े दिन में contribute कर पाया टीम के लिए एक मुश्किल समय के बाद और वो पूरा दिन जैसे गया हमारा और जिस तरीके से हम जीते जैसे मैं ने बुला वो मैं कभी नहीं बुला पाऊंगा अपनी जिंदिगे में तो मुझे बस खुशी थी कि मैं टीम को उस जगह तक ले जा पाया जहां से हम मैच को जीतने ही कोशिश कर सकते हैं यह सब को लग रहा था विज़ार के कि टोटल आपका 75 और बाद में एकनम 76 तो कभी कवार यह पल होती है जब सब लोग कहते हैं तुम ही कर लोगे वो भी एक करा करते हैं ड्राविंग फोस बन जाता है लेकिन परिवार से में जिए क्या रिएक्शन आया हो गए जब पच्छतर में दब दबे रहते थे थे तो ची बात यह थी सर यहां टाइम का डिफरेंस ज़ादा है तो परिवार से ज़ादा बात नहीं मेरी मम्मी ज़ादा टेंशन ले लेती है पर एक ही मतलब जो भी मैं करने की कोशिश कर रहा था वो हो नहीं पा रहा था तो मुझे यहीं लगा कि जब आप अपनी तरफ से इतनी और आपको यह लगता है कि मैं कर दूंगा तो कहीं नहीं आपका अंकार उपर आ जाता है तो फिर खेल आपसे दूर चला जाता है तो वो ही छोडने की जरूरत थी और जैसे मैंने का कि गेम की सिच्वेशन ही ऐसी बन गई कि मेरे लिए जगा ही नहीं थी अपने अंकार को उपर रखने की वो पीछे रखना ही पड़ा टीम के लिए और फिर गेम ने फिर जब गेम को इज़द दी तो गेम ने वापस उस जब जब दी तो मुझे ये एक्सपिरिंस हुआ से बहुत बदाए हुए है